Aloojhol की recipe बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू। बस बन गया आलू झोल की रेसिपी। नमस्कार, स्वागत है आपका किट्टू टिफिन में। और आलू झोल बनाने के लिए सबसे पहले हमने 10 से 12 आलू को, छोटे साइज़ के आलू को उबाल लिया है। उबाल के फोक की सहायता से पीक करने के बाद हल्दी, लाल मिर्च और नमक डाल के इनको मिक्स करके 10 मिनट के लिए रख दिया है। पीक करने से मसाले अंदर तक चले जाते हैं और आलू में अच्छा फ्लेवर आता है। अगले स्टेप में हम आलू को फ्राई करेंगे थोड़े से रिफाइंड के तेल में। तो एक फ्राई पैन को गर्म करके उसमें तेल डाल दिया है थोड़ा सा, 2 चम्मच के करीब। जैसे ही तेल गर्म होगा हम उसमें अपने आलू डाल देंगे और इनको सैलो फ्राई करेंगे। आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अगर आपका कम तेल खाने की इच्छा है तो सैलो फ्राई करें। अगर आप चला सकते हैं तेल को तो बेशक इसको डीप फ्राई करके निकालें। सुनहरा होने तक इसको भून लेंगे। और साथ ही दूसरे स्टेप में हम देखेंगे कि एक मसाला तैयार करेंगे। उस मसाला पेस्ट के लिए हमने लिए हैं 2 टमाटर, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 हरी मिर्चें और 10 से 12 काजू। इनको मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल के फाइन पेस्ट तैयार करेंगे। इधर हमारे आलू भी फ्राई होकर तैयार हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन। इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और सेम इसी तेल में थोड़ा सा और 1 टेबल स्पून के करीब हम रिफाइन ऑयल ऐड करेंगे। जैसे ही तेल गर्म होता है उसमें कुछ साबुत मसाले जैसे जीरा, दालचीनी का एक टुकड़ा, 2-3 लौंग, 4-5 काली मिर्च, काली इलायची के दाने, थोड़ा सा हींग, साथ ही हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और धनिया पाउडर। इन सबको थोड़ा सा भूनेंगे 30 सेकंड के आसपास। जैसे ही मसाले हमारे भून के तैयार हो जाएंगे, टमाटर और काजू का जो पेस्ट हम लोगों ने बना के रखा है अलग से, उस पेस्ट को यहाँ पे मिलाएंगे। पेस्ट मिलाने के बाद अच्छे से इसको भूनना है 4 से 5 मिनट के लिए। जब तक कि मसाले में से तेल बाहर आने न लगे तब तक हमें इसको भूनना है। लगातार चलाते हुए भूनें। हल्का हल्का तेल बाहर आने लगा है। इस स्टेज पे हम थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डालेंगे। कस्तूरी मेथी को मसालों के साथ भूनने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है ये। तो जब भी इस तरह का झोल बनाएं तो कस्तूरी मेथी को हमेशा मसालों के साथ ही भूनें। कस्तूरी मेथी को भूनने के बाद हम इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डाल देंगे, लगभग 1 कप के करीब, और इस मसाले को मिक्स करेंगे पानी के साथ अच्छे से।
मिक्स करने के बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, क्योंकि नमक हमने आलू में भी डाल रखा था तो झोल के हिसाब से नमक डालें। जैसे ही एक बॉयल आ जाएगा करी में, झोल में, उसको हम ढक्कन लगा के 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। 10 मिनट में झोल गाढ़ा भी हो जाएगा और सारे फ्लेवर डेवलप हो जाएंगे इसमें। ये एक अच्छा सा झोल तैयार है हमारा। अब हम इसमें तले हुए आलू को मिक्स करेंगे और तले हुए आलू मिक्स करके हम 5 मिनट के लिए इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, जिससे झोल जो है आलू के अंदर जो हमने पीक कर रखा है उसमें अच्छे से इन्फ्यूज हो जाए। 1 चम्मच गरम मसाला मिलाएंगे हम। गरम मसाले को अच्छे से मिला देते हैं। मिलाने के बाद सब्ज़ी हमारी बनके तैयार है। इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा फ्रेशनेस के लिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता मिक्स करेंगे और इसको गैस को कर देंगे बंद। और सब्ज़ी हमारी हो गई है बनके तैयार। आप इसे चावल रोटी किसी के साथ खा सकते हैं। और आप किट्टू टिफिन को सब्सक्राइब।